हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज के साथ। युवाओं के लिए खुले नौकरियों के द्वार क्या है, इस पूरे मामले पर बातचीत करेंगे। साथ में आबकारी आरक्षक, प्रयोगशाला परिचारक, ADEO, पटवारी, RI सहित तमाम अन्य पदों की बात हम विस्तार पूर्वक बातचीत करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट की जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, अपने आसपास परिचित परिचित लोगों को इस चैनल को शेयर करें ताकि ये जानकारी उन तक पहुंच सके, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों को नहीं मालूम चलता कि कब वैकेंसी आई, कब उसका एग्जाम हुआ। तो इस चैनल से जुड़े रहिए और फास्ट अपडेट प्राप्त करते रहिए। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर और सब्सक्राइब जरूर करवाएं। अब बात करते हैं भर्तियों के संबंध में। जैसा कि भर्तियों को बताने से पहले उन सभी नकारात्मक लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई कि अगर आप लोगों को नहीं लगता कि कोई भर्ती आएगी तो आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं। और अगर आप जिन लोगों को लगता है कि नहीं वैकेंसियां आएगी तो वो इस वीडियो को, इस वीडियो पर बने रहिए अंतिम तक, क्योंकि हम विस्तारपूर्वक हर प्रकार की वैकेंसियों पर बातचीत करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं 11 सितंबर से लेके आज है मान के चलिए 20 सितंबर, इन लगभग 10 से 11 दिनों के बीच हजार पद अनुमति दी गई है भर्ती की। अब बहुत सारे अभ्यर्थी बोलेंगे सर भर्ती की अनुमति मिलना अलग बात है, वैकेंसी आना अलग बात है। बिल्कुल सत्य है, आप लोग सही कह रहे हैं, वैकेंसी की अनुमति मिलना सही अलग है और भर्ती आना अलग बात है। लेकिन चूंकि आप सभी जानते हैं छत्तीसगढ़ सरकार को बने 8 महीने से ज्यादा का वक्त हो चुका है और वर्तमान सरकार जो है पिछली सरकार की भर्तियों को ही अभी तक कंप्लीट करते हुए आई है। और अब जो है आप लोगों ने बीच में वित्त विभाग का एक लेटर देखा था जिसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि 2023 के पहले जितने भी भर्ती की अनुमति दी गई है लेकिन उसका भर्ती विज्ञापन जारी नहीं किया गया है तो वो पूरी भर्ती रद्द कर दी गई। इसका क्या तात्पर्य है कि गवर्नमेंट पिछली भर्तियों को कंप्लीट करने के चक्कर में नई भर्तियां नहीं निकाल पा रही थी। जब वो लेटर वायरल हुआ और उस लेटर का जब कहीं ना कहीं सभी विभागों में सर्कुलेट हुआ और उसके बाद फिर वित्त विभाग इस सरकार की नई भर्ती स्टार्टिंग हुई और सबसे पहला काम हुआ पुलिस विभाग के 341 पदों पर भर्ती विज्ञापन का। आपको याद होगा कि पिछले कुछ महीनों पहले वित्त विभाग ने एक लेटर भी जारी किया गया था जिसमें बताया गया था कि सभी विभाग किस प्रकार से अपने विभाग के रिक्त पदों की जानकारी वित्त विभाग को दे, और यही जानकारी जैसे जैसे वित्त विभाग के पास आ रही है वैसे वैसे उनकी भर्ती का जो अनुमति है वो दी जा रही है। आपको आश्चर्य होगा कि खुद स्वयं मुख्यमंत्री जी रिक्त पदों की जानकारी मांग रहे हैं सभी विभागों से। जी हाँ, जैसा कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे यही बताया गया है कि मुख्यमंत्री स्वयं सभी विभागों से रिक्त पदों की जानकारी मांग रहे हैं और वित्त विभाग को निर्देश कर रहे हैं कि भैया आप लोग इस पद की भर्ती की अनुमति दीजिए। तो ये एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है युवाओं के लिए कि जब किसी सरकार का मुखिया स्वयं भर्ती विज्ञापन जारी करवाने के लिए सभी विभागों से रिक्त पदों की जानकारी मंगा रहा है और कहीं ना कहीं वो हर दिन आप देखेंगे, अगर हम औसतन की बात करें तो प्रतिदिन 100 पदों की अनुमति पिछले 10 दिनों में दी गई। क्योंकि आप देखेंगे कि सबसे पहले 341 पद जो पुलिस विभाग की भर्ती की अनुमति दी गई, उसके बाद 650 पद स्वास्थ्य विभाग की अनुमति दी गई और कल लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग के लगभग आप देखेंगे तो एक सौ इक्यासी पदों पर भर्ती की अनुमति दी गई। अब सब लोग ये बोलेंगे कि सर वाकई में भर्ती की अनुमति बस मिली है, भर्ती कब आएगी? तो देखिए इसका जो नोटिफिकेशन है इसी साल आने की पूरी की पूरी संभावना है, क्योंकि आपको बताना चाहूंगा आप लोगों से ज्यादा विभाग और सरकार को जो रिक्त पदों की भर्ती करने की ज्यादा से ज्यादा आवश्यकता है, क्योंकि इससे जो कार्यक्षमता है उसमें, विभाग की जो कार्यक्षमता है उसमें वृद्धि होगी। तो संभवतः ये जो है, आप चाहे वो पुलिस भर्ती का विज्ञापन हो, चाहे वो स्वास्थ्य विभाग का विज्ञापन हो, चाहे ये लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग का विज्ञापन हो, ये संभवतः इसी सब जो साल है वो इसमें निकलने की पूरी की पूरी संभावना है। अब देखिए और भी बहुत सारे आपको आने वाला जो सप्ताह रहेगा उस सप्ताह में आप देखेंगे कि और भी अन्य विभागों के पदों की स्वीकृति दी जाएगी, क्योंकि नए पोर्टफोलियो के तहत सभी विभागों से जानकारी मांग ली गई है और अब जो मुख्यमंत्री जी है वो अलग-अलग दिन में आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में आपको अन्य विभागों से भी जो नॉर्मल ग्रेजुएशन से संबंधित है उन पर भी आपको भर्ती की अनुमति देखने को मिल सकती है। इसके अतिरिक्त देखिएगा, बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर प्रयोगशाला परिचारक, आबकारी आरक्षक, ADEO, पटवारी, RI ये सब कब आएंगे? तो देखिए आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले सबसे पुरानी भर्ती पर चर्चा करेंगे तो जो है प्रयोगशाला परिचारक, जो संभवतः कहा जा रहा है कि नवंबर में आयोजित की जाएगी VYAPAM के द्वारा, जिसके लिए आपको एक प्रकार से रजिस्ट्रेशन जो है VYAPAM की वेबसाइट पे आने वाले जो दिन है उसमें आपको उसका नोटिस जो है वो देखने को मिल जाएगा। इसके अतिरिक्त ADEO और आबकारी आरक्षक भी जो है चुनाव के पहले जो है वो पूरी पूरी आने की संभावना है और इसकी परीक्षा भी ले ली जाएगी। अब RI और पटवारी पर भी आपको बहुत ही अच्छी गुड न्यूज वित्त विभाग से बहुत ही जल्द देखने को मिल सकती है। फिलहाल इन सभी के बीच आपको करना है क्या, आपको करना है पढ़ाई, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है पढ़ाई करने को, क्योंकि कंटिन्यू जब वैकेंसियां आएगी और लगभग सभी के सिलेबस में 19-20 का फर्क रहेगा। जैसे ADEO की अगर भर्ती आती है तो ADEO की भर्ती में आपको देखने को मिलेगा ग्रामीण विकास, वहीं अगर आप RI की भर्ती देखेंगे तो RI में आपको कंप्यूटर, मैथ्स ये सब देखने को मिलेगा। वहीं आप अगर आबकारी आरक्षक की बात करें तो उसमें रीजनिंग, मैथ्स इस टाइप के जो सिलेबस है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो कंटिन्यू जो है VYAPAM परीक्षाएं ले रहा है, इधर पीएससी से भी आपको बहुत ही जल्द अच्छी अच्छी चीजें देखने को मिलेगी, कुछ पॉजिटिव और शानदार चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो आप लोगों का काम है अच्छे से पढ़ाई करना और इस सुनहरे अवसर को अपनी एक सरकारी नौकरी प्राप्त कर जो है भुनाना। तो आप लोग अच्छे से तैयारी करिए, यही आप सभी को बताना था, क्योंकि देखिए बहुत सारी वैकेंसियां आप लोगों के समक्ष आने वाली है। तो आप लोग बहुत अच्छे से, जैसे मैंने आपको कहा है, वैकेंसियां कोई भी आए आपको अभी से ही तैयारी करना है। चाहे आप सामान्य अध्ययन की तैयारी कर रहे हो, आपको अपनी कमजोरियों को पहचानना है कि आप किस सब्जेक्ट में कम हो, चाहे वो गणित की बात हो, इंग्लिश की बात हो, रीजनिंग की बात हो, हिंदी की बात हो, तमाम ऐसे सब्जेक्ट है जिसमें आपको अपनी पकड़ मजबूत बनाना है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट अगर हम सब्जेक्ट की बात करें जो है छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन, उसको आप सभी एग्जाम में चूंकि वो अत्यंत महत्वपूर्ण है तो वो आपको अच्छे से होना चाहिए, चाहे वो छत्तीसगढ़ का इतिहास हो या छत्तीसगढ़ का भूगोल हो या छत्तीसगढ़ का आ, बोल सकते सामान्य जानकारी हो, तो आप लोग को उसमें अच्छी पकड़ आपकी होनी चाहिए। इसके अलावा भारत का सामान्य अध्ययन, फिर गणित, कंप्यूटर, ये जो तमाम पोर्शन है वो आपको अच्छे से करने होंगे ताकि आपका जो सिलेक्शन है वो हो सके। फिलहाल यही सब आप लोगों को बताना था कि आप लोग अच्छे से तैयारी जुट जाइए और कमर की पेटी कस लीजिए, क्योंकि आने वाला जो सप्ताह है वो होने वाला है शानदार। तो चलिए वीडियो यहीं तक, आशा करता हूँ चीजें समझ आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।